अगर आप नेचुरल गैस में शॉर्ट टर्म trading करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करें, कहां पर सेलिंग करें और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं anil आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 29-Jun-2023, time हो रहा है दोपहर के बारह बज के सैंतीस मिनट और आज दिन है Thursday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी नेचुरल गैस की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे trading की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी trading में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे नेचुरल गैस की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है जुलाई का। नेचुरल गैस जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग दो सौ बाईस रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है दो सौ सैंतालीस रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है एक सौ साठ रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव, इन सारी बातों का असर नेचुरल गैस के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट दो सौ इक्कीस रुपये, दूसरा सपोर्ट एक सौ सत्तानवे रुपये और तीसरा सपोर्ट एक सौ छियासठ रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। पहला रेजिस्टेंस दो सौ सैंतालीस रुपये, दूसरा रेजिस्टेंस दो सौ पचहत्तर रुपये और तीसरा रेजिस्टेंस तीन सौ सात रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है।
इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय है उनके लिए सलाह रहेगी, trading अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क एक रुपया और रिवॉर्ड पच्चीस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस दो सौ बाईस रुपये से एक रुपया नीचे यानी दो सौ इक्कीस रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा दो सौ सैंतालीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा दो सौ पचहत्तर रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा दो सौ बीस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी दो सौ इक्कीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप एक सौ सत्तानवे रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइट की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पच्चीस रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड एक के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस दो सौ बाईस रुपये से पच्चीस रुपये ऊपर यानी दो सौ सैंतालीस रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा दो सौ इक्कीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा एक सौ सत्तानवे रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा दो सौ अड़तालीस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी दो सौ सैंतालीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है।
और अभी मेजर ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रीक स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में सेल साइड टारगेट दो सौ इक्कीस रुपये और एक सौ सत्तानवे रुपीस और एक सौ छियासठ रुपये के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी trading में बैक टेस्टिंग या पेपर trading जरूर करे, उसके बाद ही trading करे। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।